स्वचालित मोटर वाहनों या automotive व्हीकल में manual transmission. साधारण कार हो या हाई ट्यून्ड स्पोर्ट्स कार, यह हर कंबस्शन इंजन व्हीकल का आवश्यक हिस्सा है। यह कैसे काम करता है और हमें इसकी जरूरत क्यों है, इस वीडियो में हम यही बताने वाले हैं, जिसे ग्रेट कोर्सेज प्लस ने स्पॉन्सर किया है। मुफ्त ट्रायल लेने के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और कुछ बहुत ही अच्छे ऑनलाइन कोर्सेज की एक्सेस प्राप्त करें। हर रियर व्हील, पीछे का हिस्सा ड्राइव कंबस्शन इंजन व्हीकल में नीचे दिए गए पुर्जे होते हैं। Engine, clutch, transmission, drive shaft, differential, axle और व्हील्स और फोर व्हील ड्राइव वाहन थोड़े अलग होते हैं, लेकिन सभी वाहनों में transmission की जरूरत पड़ती है। इंजन ईंधन को जलाता है, जिससे पिस्टन और क्रैंक shaft गतिमान होते हैं और रोटेशन उत्पन्न करते हैं। व्हील का clutch इंजन की रोटेशन एनर्जी को transmission से इंगेज करता है या अलग करता है। transmission में कई gear होते हैं जो इंजन की पावर को व्हील तक भेजते हैं और इसकी सहायता से हम वाहन की गति और टॉर्क बदल सकते हैं। shaft पावर को रियर डिफरेंशियल में भेजता है। रियर डिफरेंशियल पहियों को पावर देता है, जिससे वो घूमते हैं और कार को आगे बढ़ाते हैं। Manual transmission में ड्राइव को पता होना चाहिए कि gear कब बदलना है, कौन सा gear लगाना है तथा इंजन को एंगेज और डिसएंगेज करने के लिए उसे clutch पैडल भी चलाना होता है। हम ऑटोमेटिक transmission वाहन भी ले सकते हैं, जिसमें ये सभी काम अपने आप हो जाते हैं। ड्राइवर को बस गाड़ी को ड्राइव में रखना होता है और कार बाकी चीजें कर देगी। और आप इस वीडियो की निजी प्रति भी डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। यदि आपको इसकी कॉपी डाउनलोड करनी है तो नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक पर जाएं। मैनुअल या ऑटोमेटिक, आपको कौन सा बेहतर लगता है और क्यों? नीचे कमेंट सेक्शन में हमें अपने विचार बताएं। क्या आपने कभी साइकिल चलाई है? आपको पता होगा हाई gear में पैडल चलाना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए साइकिल चलाने के लो gear में शुरुआत करनी होती है। एक समय पर पैर बहुत तेज घूम रहे होते हैं, लेकिन हम और तेज नहीं जा सकते, इसलिए हम उसके आगे का हाई gear लगाते हैं। जब ढलान पर पहुंचते हैं तो कम gear की जरूरत होती है। कार में भी ऐसा ही होता है। नीचे के gear से शुरुआत करते हैं और गति बढ़ने के साथ gear बढ़ाते हैं। ढलान पर फिर कम कर देते हैं।
लो gear में गति कम होती है, लेकिन टॉर्क अधिक मिलता है। हाई gear पर गति अधिक होती है, लेकिन टॉर्क कम होता है। टॉर्क बल का एक माप है, जो किसी चीज़ को एक बिंदु के चारों ओर घुमाता है। मान लीजिए कि एक रेंच या पाना और एक नट है, जो थोड़े बड़े आकार का है। छोटे रेंच के प्रयोग से नट खोलना मुश्किल होगा। बड़े रेंच के प्रयोग से यह आसान हो जाएगा। ऐसा टॉर्क के कारण होता है। यदि हम 30 सेंटीमीटर के रेंज के साथ 90 न्यूटन का बल लगाते हैं तो 0.30 मीटर गुणे 90 न्यूटन बराबर 27 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्राप्त होता है। हालाँकि, अगर यही 90 न्यूटन का बल 60 सेंटीमीटर लंबे रेंज पर लगाया जाए तो 0.60 मीटर्स गुणा 90 न्यूटन्स बराबर चौवन न्यूटन मीटर्स का टॉर्क मिलेगा। तो इस आसान सूत्र से हमने देखा कि कैसे लंबे रेंज का प्रयोग करने से अधिक बल लगा सकते हैं। हम छोटे चक्कर को घुमाने के लिए बड़े चक्कर का प्रयोग कर रहे हैं। आकार बदल देने से हम गति और टॉर्क बदल सकते हैं। यदि हम दो gears को कनेक्ट करें और उनमें से एक को घुमाएँ तो दूसरा भी घूमेगा। यदि हम इंजन को पहले gear में डालें तो एक ड्राइवर gear या चलाने वाला gear होगा और दूसरा ड्रिवन gear या चलने वाला gear होगा। जब दोनों gears का व्यास बराबर होता है तो हमें एक एक का अनुपात मिलता है। इसका मतलब जब ड्राइवर gear एक चक्कर पूरा करेगा तो ड्रिवन gear भी एक चक्कर पूरा करेगा। तो आउटपुट गति इनपुट के बराबर होगी। यदि ड्रिवन gear का व्यास ड्राइवर gear से आधा है तो एक दो का अनुपात मिलता है। मतलब ड्राइवर gear के एक पूरे चक्कर में ड्रिवन gear दो बार घूमेगा। इसका अर्थ है कि ड्रिवन gear अधिक तेज़ी से घूम रहा है। अगर ड्रिवन gear का व्यास ड्राइवर gear से दोगुना है तो दो एक का अनुपात मिलेगा। ड्रिवन gear के एक पूरे चक्कर में ड्रिवन gear केवल आधा चक्कर ही ले पाएगा। तो इसे पूरा घुमाने के लिए ड्राइवर gear को दो चक्कर लगाने होंगे। ध्यान दें कि ड्रिवन gear विपरीत दिशा में घूमता है। यह मूल रूप से reverse gear है। आउटपुट को इनपुट की दिशा में घुमाने के लिए हम एक और gear डालते हैं, जिसे gear train कहते हैं। बीच वाले gear को आइडलर gear कहते हैं। हम गति और आउटपुट की दिशा को बदलने के लिए पास पास में कई gear जोड़ सकते हैं, लेकिन इससे बहुत जगह घिरती है। तो हम एक ही अक्ष या एक्सिस पर gear लगा सकते हैं और compound gear train बना सकते हैं। यह कम जगह में समान काम करते हैं। हम वीडियो के अंत में देखेंगे कि gear की गति, अनुपात और आकार की गणना कैसे करते हैं।
सबसे पहले मुख्य हाउसिंग होती है। यह आंतरिक पुर्जों की सुरक्षा करती है और उन्हें एक जगह संभाल कर रखती है। अंदर इनपुट shaft, आउटपुट shaft और काउंटर shaft हैं। काउंटर shaft पर कई gear लगे हैं। ये सब एक साथ घूमते हैं। इनपुट shaft में भी एक gear होता है जो काउंटर shaft में लगातार जुड़ा रहता या उससे एक स्थिर मैश बनाता है। gear टीथ या दांत एक कोण पर होते हैं जिसे helical cut कहा जाता है। ये टीथ एक तरफ से दूसरी तरफ धीरे धीरे कई सारी टीथ को एंगेज करते हैं और तनाव को gears पर फैला देते हैं और gear मैश को स्ट्रेट कट्स पर gear के मुकाबले अधिक शांत बनाते हैं। इनपुट shaft के दूसरे सिरे पर clutch होता है। यह इंजन से जुड़ता है और इनपुट shaft को घुमाने के लिए बल लगाता है। जब भी clutch इंजन से इंगेज होता है, इनपुट और काउंटर shaft घूमते हैं। आउटपुट shaft पर भी कई अलग अलग आकारों वाले gear होते हैं। वे भी काउंटर shaft के साथ लगातार मैश में होते हैं। इसलिए जब काउंटर shaft घूमता है तो आउटपुट gear भी घूमता है। हालाँकि ध्यान दें कि आउटपुट shaft आउटपुट gear के साथ नहीं घूमता है, क्योंकि हर आउटपुट gear नीडल बियरिंग पर लगा होता है, जिसकी वजह से gear shaft से अलग स्वतंत्र घूम सकता है। अगर आउटपुट shaft को देखें तो इसमें बहुत सारे पट्टीदार या स्प्लाइन सेक्शन हैं। यह धातु पर काटे गए खांचे हैं। स्प्लाइन के ऊपर Synchronizer hub फिट होता है। स्प्लाइन हब को अपनी जगह बनाए रखता है, जिससे यह shaft को घुमाता है। हब के ऊपर एक और कंपोनेंट Synchronizer sleeve फिट होता है। हब की बाहरी सतह और स्लीव की अंदरूनी सतह खांचेदार होती है, जिससे दोनों कंपोनेंट इंटरलॉक हो जाते हैं। स्लीव हब पर आगे पीछे चल सकती है। जब आउटपुट shaft घूमता है तो हब और स्लीव भी घूमते हैं, लेकिन आउटपुट gear नहीं। हर स्लीव के बाहरी चैनल से shift फॉर्क और shift रॉड जुड़े होते हैं। रॉड gear stick या gear शिफ्टर से जुड़ी होती है। gear stick रॉड को आगे पीछे घुमाती है, जिससे फॉर्क और स्लीव भी आगे पीछे घूमते हैं। हर आउटपुट gear पर हम कुछ अतिरिक्त सीधे कटे हुए दांत या स्ट्रेट कट टीथ देख सकते हैं। ये टीथ स्लीव के अंदर स्प्लाइन टीथ से अलाइन होते हैं। gear चुनने पर स्लीव के अंदर के दांत सीधे दांतों से अलाइन और इंटरलॉक होते हैं। अब gear स्लीव और आउटपुट shaft से इंटरलॉक होता है। जब इनपुट shaft घूमता है तो यह काउंटर shaft को घुमाता है, जो फिर आउटपुट shaft को घुमाता है।
जब gear नहीं लगा होता है तो स्लीव अपनी डिफ़ॉल्ट पोजीशन पर पहुँच जाती है, जिससे आउटपुट gear और स्लीव एक दूसरे से अलग स्वतंत्रता से घूम सकते हैं। समस्या यह आती है कि आउटपुट shaft और स्लीव आउटपुट gear से अलग गति पर घूम रहे हैं। जब हम स्लीव को एंगेज करते हैं, टीथ आपस में टकराकर घिसना शुरू हो जाएँगे। इसे दूर करने के लिए हम Synchronizer blocker ring का प्रयोग करेंगे। इसके नाम से पता चलता है कि जब तक स्लीव और gear की गति सिंक्रोनाइज नहीं हो जाती, यह gear को बदलने से रोकता है। blocker ring का अंदर का किनारा एक कोण पर होता है और gear से मेल खाता है। इसके कारण blocker ring आसानी से gear पर सरक सकती है। हमारे पास कुछ छोटे स्ट्रट्स भी हैं, जिन्हें हब के स्लॉट में डाला जाता है। ये रेडियल स्प्रिंग्स द्वारा अपनी जगह पर बने रहते हैं, जो उन्हें बाहर की तरफ़ धक्का देते हैं। स्लीव स्ट्रट और हब के ऊपर बैठती है। स्ट्रट के ऊपर का आधार स्लीव के साथ इंटरलॉक हो जाता है। स्लीव स्ट्रट को आगे और पीछे कर सकती है। blocker ring में भी कुछ स्लॉट होते हैं, जो स्ट्रट के साथ अलाइन हो जाते हैं। स्लॉट स्ट्रट की तुलना में चौड़े हैं, जिससे blocker ring आगे और पीछे की दिशा में थोड़ा चल सकती है। blocker ring hub और स्लीव के साथ घूमती है। जब gear चुना जाता है तो स्लीव gear की तरफ़ बढ़ती है। इसे स्ट्रट blocker ring को धक्का देता है। blocker ring gear के कोण पर दबाव डालती है, जिससे blocker ring तब तक घूमती है जब तक स्लॉट की सीमा खत्म नहीं हो जाती। blocker ring के टीथ और स्लीव के टीथ अब अलाइन हो चुके हैं। यह स्लीव को gear से एंगेज होने से रोकता है। blocker ring gear कोण को धकेलती रहती है। दोनों के बीच उत्पन्न घर्षण गति को सिंक्रोनाइज करने और एक साथ घूमने का कारण बनता है। फिर blocker ring को घुमाते हुए स्लीव के दांतों को gear टीथ पर इंगेज करते हुए स्लीव आगे की ओर खिंचती है। अब gear सिंक्रोनाइज है और clutch लगाया जा सकता है। कार को रिवर्स करने के लिए पहले कार को पूरी तरह रोकना होगा। फिर आइडलर gear को आउटपुट और काउंटर gear के साथ जगह पर लगाया जाता है। सभी तीन gear स्ट्रेट कट हैं, जिसे स्पर gear कहा जाता है। आइडलर gear घूमने के लिए स्वतंत्र है, इसलिए जब कार रुकती है तो अपने आप खिसक कर अपनी जगह पर आ जाता है। अब आउटपुट shaft विपरीत दिशा में घूमेगा। इंजन रोटेशनल एनर्जी देता है। अगर कार के clutch को न्यूट्रल में डाल दें तो इनपुट shaft घूमता है, जिससे काउंटर shaft और आउटपुट gears घूमते हैं। हालाँकि आउटपुट shaft नहीं घूमता है। पहले gear के लिए हम clutch डिसएंगेज करते हैं, जो इंजन को इनपुट shaft में और पावर भेजने से रोकता है।
फिर हम gear stick को दबाते हैं, जिससे यह स्लीव को आगे बढ़ाता है। blocker ring gear hub से रगड़ खाती है और घर्षण का प्रयोग करके गति को सिंक्रोनाइज करती है। सिंक्रोनाइज हो जाने पर स्लीव gear को आउटपुट shaft से इंटरलॉक करने के लिए आगे बढ़ती है। दूसरे gear के लिए हम clutch डिसएंगेज करते हैं और gear शिफ्टर की सहायता से पहले gear की स्लीव को डिसएंगेज करते हैं। फिर gear stick को दूसरे gear की स्थिति में लाते हैं, जो स्लीव और blocker ring को ढकेलता है। यह गति को सिंक्रोनाइज करता है और दूसरे gear को इंटरलॉक कर देता है। तीसरे gear के लिए हम clutch डिसएंगेज करते हैं और gear शिफ्टर की सहायता से दूसरे gear की स्लीव को डिसएंगेज करते हैं। फिर तीसरा gear लगाते हैं, जो स्लीव और blocker ring को ढकेलता है। यह गति को सिंक्रोनाइज करता है और तीसरे gear को इंटरलॉक कर देता है। चौथे gear के लिए हम clutch डिसएंगेज करते हैं और gear शिफ्टर की सहायता से तीसरे gear की स्लीव को डिसएंगेज करते हैं। फिर चौथा gear लगाते हैं, जो स्लीव और blocker ring को ढकेलता है। यह गति को सिंक्रोनाइज करता है और चौथे gear को इंटरलॉक कर देता है। पांचवें gear के लिए हम clutch डिसएंगेज करते हैं और gear शिफ्टर की सहायता से चौथे gear की स्लीव को डिसएंगेज करते हैं। फिर पांचवा gear लगाते हैं, जो स्लीव और blocker ring को ढकेलता है। यह गति को सिंक्रोनाइज करता है और पांचवें gear को इंटरलॉक कर देता है। reverse gear के लिए कार को पूरी तरह रोक देते हैं और clutch छोड़ देते हैं। सारे shaft और gear रुक जाते हैं। फिर हम काउंटर और आउटपुट gears के बीच आइडलर्स पर gear लगाते हैं और आउटपुट shaft की दिशा बदलने के लिए फिर clutch दबा देते हैं। इस तरह से हम इंजन का प्रयोग करके कार को चलाते हैं और gear का प्रयोग करके गति बढ़ाते हैं। यदि आप और सीखना चाहते हैं तो ग्रेट कोर्सेज प्लस पर जरूर जाएं। The great courses plus dot com या इंजीनियरिंग माइंडसेट पर जाकर हमारे सभी दर्शक मुफ्त ट्रायल ले सकते हैं। ग्रेट कोर्सेज प्लस एक ऑन डिमांड लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जिस पर आप लगातार लेक्चर और कोर्स देख सकते हैं। उनके पास विज्ञान, गणित, इतिहास, यहाँ तक कि पाक कला, हर विषय पर विशेषज्ञों द्वारा बनाए गए तेरह हजार से अधिक वीडियोज हैं। मेरा पसंदीदा है ऐसे आविष्कारों पर इंजीनियरिंग लेक्चर और कोर्स जिन्होंने दुनिया बदल दी। यदि आप इस चैनल के प्रशंसक हैं तो मुझे विश्वास है कि आपको यह साइट पसंद आएगी, तो इसे जरूर देखें। वे हर माह नई सामग्री जोड़ते हैं और आप अपने टीवी, टैबलेट या फोन पर जितने चाहें उतने वीडियोस देख सकते हैं। आज ही अपना मुफ्त ट्रायल शुरू करने के लिए नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। आइए देखें कि सरल gear train के आरपीएम और टॉर्क या घर्षण की गणना कैसे की जाती है। वैसे आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से इन गणनाओं की एक्सेल शीट भी डाउनलोड कर सकते हैं। हम इस सूत्र का प्रयोग करेंगे, अनुपात बराबर आउटपुट gear के टीथ भाग इनपुट gear के टीथ। आरपीएम आउटपुट बराबर आरपीएम इनपुट भाग अनुपात, टॉर्क आउटपुट बराबर अनुपात गुणा टॉर्क इनपुट।
उदाहरण के लिए, यदि gear ए में आठ टीथ हैं, gear बी में दस टीथ हैं, तो अनुपात 10 भाग आठ बराबर एक दशमलव दो पाँच होगा। यदि gear ए 150 आरपीएम से घूमता है तो 150 भाग एक दशमलव दो पाँच बराबर 120 आरपीएम होगा। यदि gear ए का टॉर्क 20 न्यूटन मीटर्स है तो एक दशमलव दो पाँच गुणा बीस बराबर 25 न्यूटन मीटर होगा। यह gear ए से विपरीत दिशा में घूमेगा। यह बड़ा है इसलिए धीमी गति से घूमेगा, लेकिन टॉर्क अधिक होगा। यदि 20 दांतों वाला gear सी जोड़ते हैं, अनुपात 20 भाग 10 बराबर 2 है। आरपीएम आउटपुट gear बी से 120 आरपीएम भाग 2 बराबर 60 आरपीएम है और टॉर्क 2 गुणा 25 न्यूटन मीटर्स gear बी से बराबर 50 न्यूटन मीटर्स है। यह gear ए की समान दिशा में ही घूमेगा। यह बड़ा है इसलिए धीमी गति से घूमेगा, लेकिन टॉर्क अधिक होगा। यदि आठ दांतों वाला gear डी जोड़ें तो अनुपात आठ भाग बीस बराबर शून्य दशमलव चार आरपीएम। gear सी का साठ आरपीएम भाग शून्य दशमलव चार बराबर एक सौ पचास आरपीएम होगा। टॉर्क शून्य दशमलव चार गुणा पचास न्यूटन मीटर्स बराबर बीस न्यूटन मीटर्स होगा। यह gear ए से विपरीत दिशा में घूमेगा, लेकिन इसका आकार समान है, इसलिए गति और टॉर्क बराबर होंगे। हालाँकि इसमें किसी ऐसे नुकसान को ध्यान में नहीं रखा गया जिसे हम वास्तविकता में देखते हैं। इसकी सहायता से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह gear गति, टॉर्क और दिशा को बदल देते हैं। क्या होगा यदि हमारे पास इस तरह की compound gear train हो जिसमें समान आकार, गति और टॉर्क के gear लगे हैं? वीडियो डिस्क्रिप्शन में इन गणनाओं की एक्सेल शीट के लिंक दिए गए हैं। इस सेटअप में हमारे पास चार gear हैं, ए, बी, सी और डी, लेकिन बी और सी कंपाउंड हैं। यदि gear ए में आठ टीथ हैं, gear बी में दस टीथ हैं, तो अनुपात दस भाग आठ बराबर एक दशमलव दो पाँच होगा। यदि gear ए 150 आरपीएम से घूमता है तो gear बी 150 भाग एक दशमलव दो पाँच बराबर 120 आरपीएम होगा। यदि gear ए का टॉर्क 20 न्यूटन मीटर्स है तो gear बी एक दशमलव दो पाँच गुणा बीस बराबर पच्चीस न्यूटन मीटर्स होगा।
यह gear ए से विपरीत दिशा में घूमेगा। यह बड़ा है इसलिए धीमी गति से घूमेगा, लेकिन टॉर्क अधिक होगा। यदि gear सी में 20 दांत हैं, अनुपात 20 भाग 10 बराबर 2 है। आरपीएम gear बी जितना होगा 120 आरपीएम, क्योंकि ये दोनों gear कंपाउंड हैं और एक ही shaft पर हैं। टॉर्क भी gear बी के समान होगा 25 न्यूटन मीटर्स। यह भी gear ए से विपरीत दिशा में घूमेगा। यह gear बी के आकार के कारण gear ए से सीधे घूमेगा और इसमें gear ए से कम टॉर्क होगा। यदि gear डी में आठ दांत हैं तो अनुपात आठ भाग बीस बराबर शून्य दशमलव चार आरपीएम होगा। gear सी का 120 आरपीएम भाग शून्य दशमलव चार बराबर 300 आरपीएम। टॉर्क शून्य दशमलव चार गुणा पच्चीस न्यूटन मीटर्स gear सी से बराबर 10 न्यूटन मीटर्स होगा। यह gear ए से समान दिशा में घूमेगा। यह तेज गति से घूमता है लेकिन टॉर्क कम होता है। हमें ध्यान में रखना चाहिए कि gearbox की एप्लीकेशन क्या है, कितने gear जुड़े हैं और हमें कितनी गति और टॉर्क चाहिए। ओके, इस वीडियो के लिए बस इतना ही, लेकिन अगर आप मैकेनिकल और automotive engineering के बारे में और अधिक सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए किसी भी वीडियो को देखें और मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगा। हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन के साथ साथ Engineering Mindset डॉट कॉम पर फॉलो करना न भूलें।